हेलो एब्रीवान स्वाकित आप सभी का टोपर्स प्राइम चैनल में इस वीडियो में हम देखेंगे हर्याना पुलिस कॉंस्टेबल और दिल्ली पुलिस कॉंस्टेबल के लिए मॉक टेस्ट नमबर एट जिसमें हम जो है अलग-लग एक्जामों में पूछे की कॉशन देखे करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं उससे पहले अगर आप जो है इन दोनों ही एक्जाम के लिए अगर मोक टेस्ट कंप्लीट खरीदना चाहते हैं तो प्रीक्षा आप से खरीद सकते हैं ठीक है उसके लिए जो है आप हमारा टोपर्स फॉर्टी कोड यूज कर सकते हैं ज karemy here's which of these words refers to the scientific study of the domestic dog carpal 거지 crematistics signology या craniozzy करणी ओलोजी ठीक है यहां पर बताना है scientific study of domestic dog तो राइट पर ऊंटー परता हैं इसमयो ख़़ाए ओपर ईसाइनओलोजी ठीक है साइनोलोजी जो है यहाँ पे सही होगा D option और यहाँ पे C option अगर मैं बात करूँ कॉर्पोलोजी की तो कॉर्पोलोजी होता है Study of Seed and Fruits Seed and Fruits Crematistics क्या होता है Crematistics होता है Study of Wealth Study of Wealth As measured in Money ठीक है और कार्नोलोजी होता है Study of Characteristic of the Skull Such as Size and Shape Especially in Human ठीक है तो यह याद रखिए Next है Vayovrida, Swatantrata Sinani Samad Sudharag और Narivadi Savitri Bhai Phule भारत के निमन लिखित में से किस राज्य से है Veteran Freedom Fighter Social Reformer and Feminist Savitri Bhai Phule Hailed from which of the following state of India Maharashtra, Rajasthan, Gujarat या फिर Odisha Savitri Bhai Phule जो थी, वो किसकी वाइब थी? Jotiba Govind Rao Phule की ठीक है Savitri Bhai Phule को क्या का जाता है? भारत की प्रत्थम महीला सिक्षिका समाद सुधारिका और यह क्या थी? एक कवित्री भी थी ठीक है? भारत से किसने करतारपूर गलियारे यानि की कोरीडोर का उद्गाटन किया और सिक्धरम के संस्थापक गुरु नानक देव के अंतिम विश्राम स्थल के लिए तिर्थ यात्रियों के पहले जथे को जंडी दिखा कर रवाना किया तो किसने जो था करतारपूर गलियारे का उद्गाटन किया था नरिंद्र मोदी ने किया था ठीक है? प्राइम मिनिस्टर नरिंद्र मोदी ने आगे देखें ठोस कार्बन डाइकसाइड का अधिक सामान्य नाम क्या है? पारद, पोटाश, सुष्क बरफ या इपसम इपसम, ड्राइ आइस, पोटाश या क्विक सिल्वर सुलिड कार्बन डाइकसाइड का सामान्य नाम क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा सुष्क बरफ यानिकी ड्राइ आइस ठीक है? चलिए नेक्स देखें निमन लिखित में से कौन सी संस्था भारत में रेपोदर और रिवर्स रेपोदर जो है निर्दारित करती है विच ओफ दीज इंस्टिटूशन फिक्स दार रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट इन इंडिया तो बारत में रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट कोन निर्दारित करता है? रिजव बारतिय रिजव बैंक ठीक है? नेक्स देखे, विजय नगर की राजधानी, प्राचीन शहर हम्पी के खंधर की स्वर्तमान भारती राज्य में स्थित हैं, तिलंगाना, करनाटक, हर्याना या बिहार नेक्स देखे, उस बहुतिक विज्यानी का नाम बताई, जिसे न्यूट्रोन की खोज का स्रे दिया जाता है, 1932 की इस खोज के लिए उन्हें क्या मिला था, नॉबल पुरुसकार भी मिला था, तो उस विज्यानी का नाम बताना हमें, जिसने न्यूट्रोन को डिस्कवर किया था, जेस फ्लैमिंग, मैक्स फ्लैंक, अन्रिको फॉर्मी, जेम्स चैडविक, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, जेम्स चैडविक, ठीक है, नेक्स देखे, निमन लिखित में से कौन सी पुस्तक सल्मान रुष्दी द्वारा नहीं लिखी गई है, जो इस में से सल्मान रुष्दी की बुक नहीं है, वो पूछी गई है, तो देखे, Midnight Children हो, Same हो, The Satinic Verses हो, तीनों ही बुक किसके हैं, सल्मान रुष्दी की है, जो बुक सल्मान रुष्दी की नहीं है, वो है An Area of Darkness, ये किसके बुक है, V.S. Naipal की बुक है, ठीक है, और इसके लाबा यहाँ पे Area of Darkness है, सशी थरूर की एक और बुक आई थी, नेक्स देखे, प्रियटक स्थल, अरकु घाटी, दक्षिन भारत के निमन लिखीत में से किस शहर के निकट स्थित है, मदुरई, विशाखा पटनम, मेंगलोर या फिर कोची, अरकु वैली, a tourist resort is located near which of these cities of South India, तो अरकु जो घाटी है, वो कहाँ पर है, विशाखा पटनम में है, ठीक है, चलिए, नेक्स चलते हैं, लगबग 600 वर्षों तक प्रित्यक्त रहने के बाद सांची की खोज किस वर्ष की गई, in which year सांची was discovered after being abandoned for nearly 600 years, 1814, 1816 या फिर 1820, सांची की खोज जो थी, कब की गई थी, 1818 में की गई थी, ठीक है, तो first option जो है, यहाँ पर सही हो जाएगा, चलिए, नेक्स देखते हैं, Sir Thomas Rowe, England के King James I. के अधिकारिक राजदूत के रूप में किस मुगल समराट के दरबार में आए थे, Sir Thomas Rowe came as an official ambassador from King James I. of England to which Mughal Emperor court, Orange J, Akbar, Sahajahan, Jahangir, Sir Thomas Rowe, किस मुगल समराट के दरबार में आए थे, Jahangir के दरबार में आए थे, तो D option जो है, यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है, next देखिए, Koltunadu, Valvunad, और Thekumukur, यह भारत के किस राज़े में प्राचीन काल के अलपकालिक राज़े थे, करनाटका, गुजराथ, केरल या फिर बिहार, तो यह बताने हैं कि यह कहाँ पर थे, ठीक है, किस राज़े में, तो राइट आंसर हो जाएगा, यह तीनों ही जो हैं, कहाँ पर थे, केरल में, ठीक है, next देखिए, निमलिकित में से कौन सी अड़ी है, जो मानवकान का भाग नहीं है, रकाब, ककुद, सत्थून या उर्वस्थी, means, which of these wands is not a part of the human ear, malleus, stapes, femur, या incus, तो इन में से जो human ear का पाट नहीं है, वो कौन सी है, femur, femur कहाँ पर होती है, थाई में होती है, ठीक है, तो यह ear का भाग नहीं है, नेक्स देखें, विश्व खाद्या प्रिकरम, WFF, यानि कि, World Food Program is the Food Assistance Branch of the United Nation, where is it headquarter, WFF, विश्व खाद्या का जो है, हमें मुख्याल्या बताना है कि कहाँ पर है, Brussels में, Paris में, New York में, या फिर Rome में, तो WFP का जो headquarter है, वो है Rome में, Rome जो है, या पर correct हो जाएगा, नेक्स देखते हैं, निमन लिखित में से, किस अभी नेत्री ने Mission Mangal फिलम में, प्रमुख महिला की भूमिका निभाई थी, जो मंगल ग्रैपर भारत के पहले Mission में, महिलाओं के योगदान की सच्ची कहाने को नट के रूप से दर्शाती है, करीना कापूर, विद्या बालन, दिपिका पादकोन, काजोल, Mission Mangal, तो किस ने निभाई थी भूमिका, विद्या बालन ने निभाई थी, ठीक है, नेक्स देखिए, उस लेखक का नाम बताएं, जिसने अपनी पुस्तक, An Era of Darkness, The British Empire in India के लिए साहित्य अकादमी पुरुषकार 2019 जेता, विक्रम सेट, रॉमिला थापर, सशी थरूर, राम चंदर गुहा, तो मैंने अभी थोड़ी देर पहली बताया, An Era of Darkness, किसकी बुक है, सशी थरूर की, An Area, पूछा जाए, Area of Darkness, किसकी बुक है, वियस नाइपॉल की, ठीक है, चलिए, नेक्स देखिए, कोशन है, चाहे समस्त भारत को आग लग जाए, तब भी पाकिस्तान नहीं बनेगा, पाकिस्तान मेरे शव पर ही बनेगा, ये शब्द किसने कहे थी, तो किस ने कहे थे, ये शब्द, ये शब्द कहे थे, महात्मा गांधी ने, ये शब्द कहें, नेक्स कोशन देखते हैं, पास किया गया था ठीक है ये प्रस्ताव जो था लाहूर में पास किया गया था और वहीं पर जो है इसका नाम पाकिस्तान प्रस्ताव रखा गया था ठीक है और ये पास हुआ था 23 मारच 1940 को ये भी पूछ सकते कि कहाँ पर पास किया गया तो लाहोर में जो था ये पास किया गया था 23 मार्च 1940 को ठीक है बी ओप्शन जो यहाँ पर सही हो जाएगा Next, cabinet mission ने अपनी सवैदानिक योजना की गोशना कब की थी? When cabinet mission declared its constitutional plan 16 मय 1945, 16 मय 1946, 16 मय 1947 को when cabinet mission declared its constitutional plan तो कब जो है cabinet mission ने से मैंदानिक योजना की गोशना की थी 16 मई 1946 स्वी को ठीक है next है महात्मा गांधी किस भाशा को रश्टे भाशा बनाने के पक्ष में थी हिंदी, उर्दू, हिंदुस्तानी या फिर संस्कृत महात्मा गांधी favored which language as national language तो महात्मा गांधी हिंदी को जो है रश्टे भाशा बनाने के पक्ष में थी तो first option जो यहाँ पर सही हो जाएगा हिंदी ठीक है next है पाकिस्तान शब्द का सबसे पहले जो प्रियोग था वो किस ने किया था who first time used the word पाकिस्तान रह्मत अली, मौहमद इकबाल, मौहमद अली जिन्ना या फिर आगां खां तो देखिये पाकिस्तान शब्द का प्रियोग जो था सबसे पहले 1933 में हुआ था और इस शब्द का सबसे पहले प्रियोग किया था रह्मत अली ने ठीक है, तो first option है आपर सही हो जाएगा रह्मत अली next देखिये, सविधान सभा में कितनी धाराई हैं how many clauses consist in the Indian constitution 390, 392, 395 या 398 सविधान सभा में धाराई पूछी हैं, धाराई कितनी है सविधान सभा में 395 395, ठीक है, next देखिये, धरम निर्पेक्ष राजय का अर्थ क्या था एक धरम पराधारित राजय, सभी धर्मों का आदर करने वाला Hindu धर्म के पक्ष में, Islam के पक्ष में, secular state कौन सी होती है जहां पर किसी भी धर्म को जाद, हर एक धर्म को equal माना जाए ठीक है तो सभी धर्मों का आदर तो B option जो है यहां पे सही हो जाएगा respect of all religions ठीक है next देखें निमल लिखित में से किस महादीप में जो है जन संख्या व्रिधी सरवादिक है अफरीका, एशिया, दक्षिन अमेरिका, उत्तर अमेरिका यहां पे पूछा क्या है कि which one of the following continent has the highest growth of population अफरीका, एशिया, साउथ अमेरिका या ना और अमेरिका तो कहां पर है highest growth of population जन संख्या व्रिधी सबसे जादा वो है अफरीका में ठीक है, first option, अफरीका next देखे, निमन लिखित में से कौन साइक प्रती कर्श कारक नहीं है तो यहां पे जो है, migration का push factor जो नहीं है वो बताना है push is not a factor, not a push factor in migration okay, जल का अभाव, बेरोजगारी, चिकित्सा, शेक्षिनिक सुविधाया, महा मार्या which one of the following is not a push factor in migration water shortage, unemployment, medical educational facility या epidemics तो देखे, push factor कौन कौन से हो सकते है water shortage हो सकता है, sorry, shortage है unemployment हो सकता है, epidemics हो सकता है, यानि कि महा मारी से जो नहीं हो सकता है, वो है medical और educational facilities जिकित्सा और सेक्षिनिक सुविधाया ठीक, next देखे, निमन लिखित में से कौन सा देश उच मानव विकास वाला देश नहीं है, बताना है जापान, नार्वे, मिश्र या फिर अर्जेंटिना which one of the following is not a country with high human development तो right answer हो जाएगा, is zip ठीक है, c option जो है यहाँ पे सही रहेगा, is zip ठीक, निमन लिखित में से किस वर्ष में पहला radio कारियकरम प्रसारित हुआ था पहला radio कारियकरम जो है बताना है कि किस वर्ष जो है यह प्रसारित हुआ था 1911 में 1936, 1927 या 1923 तो देखे चो पहला radio प्रोग्राम ब्रोडकास्ट हुआ था वो ब्रोडकास्ट हुआ था जून 1923 में 1923 ठीक है, तो right answer 1923 हो जाएगा next है किस तत्व को माता प्रकृति कहती है भोतिक प्रियावरण, सांस्कृतिक प्रियावरण, राजनितिक प्रियावरण या फिर ओद्योगिक प्रियावरण, माता प्रकृति which element is called mother nature, physical environment, cultural environment, political या industrial mother nature किस element को कहा जाता है, किस environment को कहा जाता है भोतिक प्रियावरण, यानि कि physical environment को कहा जाता है environment ठीक है, mother nature physical environment next देखे, निमन लिकित में से कौन साइक भारत में पुरुष प्रवाश का मुख्य कारना है, पुरुष प्रवाश होता है male migration in India main reason क्या है, migration का, ठीक है male के बारे में पूछा है पुरुष का सिक्षा, व्यवसाई, विवा, काम या रोजगार तो क्या है reason वो है काम और रोजगार, ठीक है work and employment D option जो है, सही हो जाएगा next देखे, निमन व्यापार सो मुँमें से बारत किसका एक सह सदश्य है, in which of the following trade block is India is an associate member Safta, ASEAN OECD या OPEC, तो in which of the following trade block is India and associate member, किसका member है इन में से भारत तो भारत member है, Safta का Safta क्या है, South Asian South Asian free trade area free trade area इसमें देखे, कौन कौन सी country आती है Afghanistan, Bangladesh, Bhutan India, Maldiv Pakistan, Sri Lanka ठीक है, ये सारी countries इसमें आती है, तो Safta, जो है यां पे सही हो जाएगा ठीक, कौन सा नगर है जो की मध्यकाली नगर है, which is a medieval town Delhi, Mumbai, Chandigarh, या पाटली पुत्र, इन में से मध्यकाली नगर कौन सा है, तो वो है पाटली पुत्र, ठीक है D option जो है, सही हो जाएगा निमलिकित में से कौन सीक आर्थी क्रिया, ग्रामीन बस्तियों की मुख्या आर्थी क्रिया ठीक है, next देखिए, question है computer के, insertion operation in a stack is called, stack जो होता है stack कुछ इस तरीके से होता है, देखिए तो stack में जो insertion होता है, उसको हम क्या कहते हैं, तो stack में अगर हम कोई भी number insert करते हैं 5 है, 6 है, 7 है, कोई भी number हम जब stack में डालते insert करते हैं, तो उस operation को बोला जाता है, push operation ठीक है, अब stack में कुछ elements है, और हम उस element को delete करें, जो like मैंने 7 को delete किया, ठीक है, तो delete करना क्या कहलाता है stack में, तो stack में जो deletion operation है, उसको कहते है pop, तो यह याद रखे insertion operation को push कहा जाता है और delete operation को pop कहा जाता है, और यह सारे question जो है, NCRT से related है 11-12 से, और जो भी इनकी theory है, वो हम अल्रेडी कर चुके हैं पहले, तो हर्याना police के लिए बहुत important है यह question ठीक है, चलिए, अब पूछा गया है DDL, DDL आता है यह DBMS, जो हमने किया NCRT का, उसमें आता है DDL DDL होता है data definition language data definition language और एक होता DML, data manipulation language ठीक है, अगला देखे 3NF में प्रते एक non-key attribute primary key पर कैसी आशरीत होती, इन 3NF every non-key attribute is dash dependent on primary key तो देखे, हमने इससे पहले वाले में 2NF, जो mock test number 7 था उसमें पढ़ा था, कि 2NF में क्या होता है, हर एक जो key attribute होता है वो fully functionally dependent होता है ओके, और 3NF में क्या होता है, known की attribute is transitively dependent होता है transitively dependent on primary key, ठीक है याद रखे, अगला देखते है when का पूरन रूप, full form बतानी है when की तो when की full form होती है wide area network ठीक है, then है www का पूरन रूप क्या होता है, तो world wide web ठीक है next है, HTML में कितने heading होते है देरा dash number of heading in HTML, 6, 5, 4 या 3 तो HTML में अगर हम heading की बात करें, तो HTML में heading होते है, 6 6 heading जो है, HTML में होती है इसके अलावा जो यहां से question पूछ सकते हैं, कि largest heading कौन सा होता है ठीक है, सबसे बड़ा वाला, तो वो H1 होता है फिर H1 के बाद H2 होता है, फिर H3, फिर H4, H5 और सबसे जो छोटा होता है, small होता है, edge 6 ठीक है, यह चीज़ याद रखिए, तो right answer हो जाएगा, 6 Next है, a system designed to prevent unauthorized access to a network is called एक network पर अनाधिकरित user से बचाने के लिए design किया गया system जो हता वो क्या कहलाता है, gateway, router, bridge या fire wall तो right answer हो जाएगा, unauthorized access से बचाने के लिए जो system design किया जाता है, उसे fire wall बोला जाता है तो fire wall जो है, सही हो जाएगा याँबे, ठीक है Next है, C++ was developed by Charles Babes, Danis Ritchie, Vazranis Trostrup या कोई नहीं तो C++ को पूछा है, किस ने develop किया था, Charles Babes कोन थे, जिसे father of computer बोला जाते है ठीक है, Danis Ritchie ने किसको develop किया था, C language को develop किया था और Vazranis Trostrup ने C++ को develop किया था, तो right answer Vazranis Trostrup हो जाएगा याँबे ठीक है, Next है, a constructor has the same name as that of its तो खे, constructor क्या होता है, जिसके द्वारा हम object को create करते हैं, वो constructor होता है इसी तरीके से एक द्ट्ट्रक्टर होता है, जिसके द्वारा हम क्या ग02, object को destroy करते हैं, तो यहाँ पर पूछा था, कि जो constructor का नाम हम program में डालते हैं, वो किस की तरीके, मतलब किस जैसा होता है तो constructor का name जो सेम होता है as a class name, जो class का name होता है, वही हम constructor का name लेते हैं destructor में भी same होता है, जो class का name होता है, वही destructor का name होता है, लेकिन फरेक्ट क्या होता है constructor, destructor में destructor में हम tilt operator का जहाँ use करते हैं, class name के आगे, ठीक है, जो constructor name हम destructor name हम लेते हैं, same class name के साथ, तो वहाँ पे tilde operator कुछ इस तरीके से लगाया जाता है तो यह destructor में use होता है, तो constructor का जो name होता है वो as that of its class name, ठीक है next है, a relation is in first normal form, if all underlying domains of a relation contain a dash value, कोई relation first nf में कब होगी जब जितनी भी domains है वहाँ पर क्या करेंगी, कैसी value contain करेंगे, atomic value contain करेंगे, ठीक है, तो contain atomic values ठीक, a record is also known as, record कोर किस नाम से जाना जाता है, record कोर किस नाम से जानते हैं, टपल की नाम से भी जानते हैं, record is also known as, टपल land का पूरन रूफ, फुल फोर बतानी है तो local area network ठीक है next देखे, stack किस उस पर principle पर बीस्ट है, तो stack मैंने आपको बताया, stack कुछ इस तरीके से होता है insert और delete, इसका कहां पर होता है, top of the stack होता है, इसमें जो insertion का operation होता है, उसे हम push कहते हैं और जो deletion का operation होता है, उसे pop का आ जाता है, और यह किस नियम पर बीस्ट होता है, leafo यानि कि जो last में आएगा, वही सबसे पहले जाएगा, last in first out, like मैंने one, two, three, four, five numbers लिए, one, two three, seven, nine यह number लिए, सबसे पहले one गया then two गया, then three गया seven गया, nine गया, अब मुझे अगर इसमें से delete करना है कुछ stack में से, तो सबसे पहले मैं किस number को delete करूँगी, nine को delete करूँगी, तो जो सबसे last में in होगा, वही सबसे पहले out होगा, ठीक है, insertion जिसकी last में होगी, वो सबसे पहले delete होगा, तो यह होता है stack का principle, last in first out, तो first option जो यहाँ पे सही हो जाएगा ठीक है, next देखे, a www client is called www जो client है उसे क्या कहते, देखे, कि जो client side होती है उसे बोला जाता है, web browser ठीक है, उसे क्या बोलेंगे web browser बोलेंगे तो right answer, web browser हो जाएगा ठीक, okay which tag is used for adding links to html page तो देखे, worldwide जो recipes होते हैं, web pages जो होते हैं, वो किसके द्वारा design किये जाते हैं, html hypertext markup language के द्वारा, okay, अगर हम html page में link जोड़ना चाहते हैं, कि मैंने कोई link दिया और जैसे ही मैं उस पर click करूँ, आपे कोई और file open हो जाए, ठीक है, इस तरीके का जो link जो दिया जाते है वो किस tag के द्वारा जो हम देते हैं, यह पूछा गया है, okay तो उसके लिए हम यूज करते हैं anchor tag, ठीक, a इस a tag means anchor tag का use क्या जाते है, link add करने के लिए html pages में, ठीक है okay, हागे reasoning के question है, in the following question select the related word from the given alternative, निमल लिखित प्रशनों में दिये गे, विकलपों में से समंदि शब्द को चुनिए, होकी के लिए हम यूज करते है, stick का stick के साथ खेली जाती है, तो cricket किसे खेलते हैं, बल्ले से, bat जो है या पर सही हो जाएगा, right answer ठीक है, next चलिए देखिए, in the following question select the related number, 1391 दिया है, और फिर 7 दिया है, तो जो relation 1st, 2nd में है, वही 3rd और 4th में मिलेगी तो 91 कैसे आ सकता है 13, 7 जा कितना बनेगा, तिरा सत्य 90, तो 7 into 7 कितना बन जाएगा 49, right answer या पर क्या हो जाएगा, 49 जो है या पर सही हो जाएगा ठीक है चलिए, next देखते हैं निमली कित परश्ण में दिये विकल्पों में से विश्म संख्या को चुनना है 42, 84 दिया है, 13, 25 17, 34, 24, 48 जो इनमें सबसे अलग है, वो देखनी है, तो देखेंगे, अगर यहाँ पर यह तो 42, प्लस 42 या क्या दिजे, 42 into 2 क्या होता है, 84 होता है दो गुना ले रखा है, यहाँ पर अगर आप देखेंगे, तो इसमें नहीं है 17, 2, या 17, 17, कितने हो रहे हैं 34, 48 आ रहा है, लेकिन यहाँ पर 25 की जगा 26 होना था, तो यह जो है, यहाँ पर सही हो जाएगा 13, 25 वाला पेया, ओके नेक्स्ट देखें, कोशन है दी गई आकरती में 3 बुज़ बताने हैं तो काउंट करके देखें, कितने 3 बुज़ जो है, इसमें बन रहे हैं 4, 6, 5 या 7 तो देखते हैं, काउंट करके 1, 2 सोरी, 1 और 2, 3 और एक यह पूरा, ठीक है 4, तो टोटल कितने यह बन रहे ट्रेंगल, 4 ट्रेंगल यह बन रहे तो राइट आंसर हो जाएगा, 4 ठीक, नेक्स्ट है दी गई आकरती में आयत बताने हैं, रेक्टेंगल दीखें, इसमें कितने हैं, 13 है 15 है, 17 है या फिर 19 रेक्टेंगल है ठीक है, एक कोशन जरूर पूछा जाता है, यहां से ऐसा रेलेटिड तो इन कोशन के थोड़ी से प्रैक्टिस कीजिए एक एक नमबर बहुत इंपोर्ण है तो देखें, काउंट करते हैं कि कितने यहां यहां पर बन रहे हैं, ठीक है ठीक है, दुबारा देखते देखे सबसे पहले तो 1st, 2nd, 3rd यह बन रहा है नेक्स देखें क्या बन रहा है 4th बन रहा है यह ठीक है 5th बन रहा है यह नीचे वाला और अगर मैं देखू 6th 6th बन रहा है यह पूरा तो 6 जो है इस अकेले में हैं ठीक है, नेक्स हम देखते हैं फिर 1 यह रहा 7th ठीक है 1 यह नीचे वाला 8 1 यह वाला complete बन रहा है 9 ठीक है, 1 नीचे वाला complete बन रहा है तो पूरा 10 हो गया और 1 यह बन रहा है यहाँ पर 11 ठीक है, 11 जो है यहाँ पर बन चुके है उसके बाद अगर आप देखेंगे तो एक यह रहा 12, एक नीचे 13 यह 12 हो गया, यह 13 हो गया यह पूरा बन रहा है, 14 बन रहा है ठीक है, यह 15 बन रहा है यहाँ से 16 हो रहा है and then 17, तो इसमें total 17 जो है rectangle जो है बन रहे है तो right answer यहाँ पर 17 हो जाएगा ठीक है चलिए अगला दीखते है नीचे एक घन की 3 वस्ताइं दर्शाई गई है तो हमें at the rate के विपरीत बचताना है कि opposite कौन सा जो है आएगा at the rate के, तो देखें जो at the rate के opposite नहीं आता है, first वाले में से जो नहीं आ सकता है, वो plus नहीं आ सकता percentage नहीं आ सकता, ठीक है at the rate के opposite ये वाला sign भी नहीं आ सकता और ये भी नहीं आ सकता, ठीक है तो देखें, ये cut हो गया option से hash में एक minute wait, wait, नहीं plus नहीं आ सकता, तो ये cut हो गया ये भी नहीं आ सकता, ये भी नहीं आ सकता, बचा क्या, हैश, तो add the rate के opposite कौन सा word आ जाएगा, हैश, तो right answer यहां पे यह हो जाएगा, ठीक है, first का, मतलब स्वरी, first जो option है, वो सही होगा, next है, दी गई आकरतियों में से उस अतर, उतर आकरती को चुनिए, जिसमें प्रशन आ कर लेंगे, 25 कोशन आएंगे, I think, और उसमें से 22-30 कोशन आप इसली निकाल सकते हैं, अगर आप प्रैक्टिस करेंगे, तो obvious है, 25 के 25 भी जो आप ठीक कर सकते हैं, ठीक, तो हमें बस यह देखनी है, कि में किस प्रशन में जो है, यह बन रही है, ठीक है, तो first यह है option, second, third and fourth तो देखें, first option में अगर आप देखेंगे, तो कुछ इस तरीके की आकरती यहाँ पर बन रही है, ठीक है, second में देखें, क्या इस तरीके का कुछ बन रहा है, यहाँ पर इस जैसा, तो नहीं बन रहा है, third में भी देखें, simple यह तो बन रहा है, लेकिन इसको अगर ऐसे किया होता है, तो यह बनती, otherwise नहीं, तो यह भी नहीं answer, ठीक है, यह भी नहीं बन रहा है, तो right answer जो अकरती इसमें नहीं हीत है, वो है option number one, ठीक है, चलिए next देखें, निमली कित प्रशन में दियेगे, विकलपों में से प्रशन चिन के स्तान पर आने वाली संख्या चुननी है, ठीक है, तो यहाँ पर दिया गया है, दो, तीन, साथ, चार और बीच में है, 34, 8, 4, 5, 1, 37, 6, 7, 3, 5, हमें बताना है कि यहाँ पर जो है, क्या आने वाला है, ठीक है, तो हम सबसे पहले देखते हैं कि 34 यहाँ पर किस तरीके से बन सकता है, अगर हम देखें, साचुक 28, तीन 32 प्लस 5, 37, तो यही बिल्कुल सही है, तो यही जो है, रूल इसमें अप्लाए हो रहा है, तो यह करते हैं, 5 तीन, 15, साचिक 42, और 42 और 15 को जब हम एड करेंगे, तो हमारे पास आएगा, 7, 5, 57 जो है, यहाँ पर राइट अंसर हो जाएगा, ठीक है, नेक्स्ट है, मैट्स क 910, if the profit earned is 40%, then what is the cost price of the article, यह क्वस्तु का विक्रें मुल्य दिया, यानि कि selling price दिया, 910, उस पे profit दिया है 40%, तो हमें CP निकालना है, क्रें मुल्य कितना है, ठीक है, तो जो CP और SP के कोशन है, हमेशा उसमें CP को क्या मान के चलिए, 100%, अगर मैं कूँ कि 100% मेरा CP है, तो SP कहरा ह यह 910, लेकिन profit कितना हो रहा है, 40% का है, जब CP 100 है, प्रोफिट के बाद जो है, विक्रें मुले कितना हो जाएगा, 140%, तो हम यह कह सकते हैं, 140% की जो value है, 910 है, एक प्रतिशत की हम निकाल सकते है, 910 बटे, 140, हमेशा यह 100% की, तो इंटु में 100, जो है, यहाँ पे कर दीज जिए, 0 से 0, cancel, 7 से जाएगा यह, फिर यह कटेगा, यहाँ पे, 7, 1, 3, 1, 0, 650, जो है, यहाँ पे, सही आंसर हो जाएगा, कितना आ जाएगा, 650, ठीक है, नेक्स देखे, XY दिया है, 2 ratio 3, Z का ratio दिया है, then what is the value of X, Z and Y, W, तो देखे, X ratio Y, X और Y की value देदी, 2 ratio 3, Z, W में क्या कर रहा है, 5X, तो यानि कि X की value कि इतनी थी, 2, तो 5 दूनी 10 हो जाएगा, यह, ठीक है, W कितना है, 7Y, तो यानि कि 21 हो जाएगा, ठीक, यह 2 ratio 3 निकल रहा है, यह 10, 21 आ गया, अब हमें चाहिए, X, Z, X की value 2, Z की value 10, तो कितना हो जाएगा, 20, ठीक है, and then है, Y, W, तो 3 और 21 की multiply करेंगे तो हो जाएगा, 63, तो 20, 63 जो है, यह, यहाँ पर right answer निकल जाएगा, इसका, ठीक है, चलिए, अगला देखते हैं, Wait, which of the following is known as plastic money, इन में से कौन सा है, जो plastic money की रूप में जाना जाता है, fixed deposit, credit card, barrier check, या demand draft, fixed, जो है, sorry, plastic money की रूप में हम किसे जानते हैं, the right answer हो जाएगा, credit card, ठीक है, Next है, what do we deduct from the gross national product to get the net national product, शुद राष्ट्रे उत्पाद प्राप्त करने के लिए, हम जो है, सकल राष्ट्रे उत्पाद से क्या घटाते हैं, तो NNP का जो formula होता है, वो क्या होता है, GNP minus depreciation, तो यह बहुत बारात है यह question, तो याद रखे, loss or depreciation, ठीक है, Next है, who was the first chairman of the planning commission, योजना आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थी, राजेंदर प्रसाद, डॉक्र एस राधा कृष्णन, ज्वारलाल नीरू या, विश्वेश रहिया, तो देखे, planning commission जो बना था, योजना आयोग 1950 में बना था, और इसके जो अध्यक्ष होते थे, वो कौन हो प्राइम मिनिस्टर होते थे, first prime minister कौन रहा है, राजी, sorry वो, बन्डी ज्वारलाल नीरू, तो ये पहले अध्यक्ष थे, ठीक है, which of the following deal with economic offense, नीमलिकित में से कौन सा जो आर्थी कप्रादों से वेवार करता है, पोटा, टाडा, मीजा या कौफ पॉसा, ये देखे, economic offense की बात हो रही है, तो राइट अंसर हो जाएगा, कौफ पॉसा, ठीक है, next है, which country is following one party system, कौन सा देख से एक पार्टी परना ली, यानि कि उस देख में सिर्फ एक ही पार्टी का जो है, राज है, ठीक है, तो वो कौन सी पार्टी, जहां पे सिर्फ एक ही पार्टी है, चिली, चाइना, रशिया या स्पेन, तो एक पार्टी जो है, कहां पर है, लोगतंत्र की जो जरूरी विशेष्टा है, वो किसको परमुकता दीना है, ये बताना है, तो राइट आंसर हो जाएगा, किसको परमुकता दीना है, सिटिजन्स को, नागरिक को जो है, परमुकता दीना है, ठीक है, पूछा गया है कि भारतिय सविधान के किस सनुचेद के अंतरकत के इंदर सरकार राज्य सरकारों को निर्देश दे सकती है कौन सा आर्टिकल है वो तो राइट अंसर हो जाएगा आर्टिकल 256 फो वोज दा इंडियन डूलर वो हैड टेरिटरी आउट साइड इंडिया किस भारतिय साशक का रज्य विस्तार जो था ये भारत से बाहर था चंद्रगुप्त मोरिया, कनिष्क, चंद्रगुप्त मोरिया और कनिष्क बोथ या नो ओप्षन इस करेक्ट तो कौन सा इंडेंट डोलर था जिसका जो राज्य विस्थार था वो भारत से बार था तो वो थे चंदरगुप्त, मोर्य और कनिश्क दोनों ही ठीक है तो थार्ड ओप्शन जो है यहाँ पर सही हो जाएगा बहुत ठीक है तो यह था मोक टेस्ट नमबर एट थांक्यू सो करो प्सक्राण के लगाँ बलाँ वेठागी के लाजमाट प्सक्राण के तो हैंडेंट राजूल प्सक्राण के तो वेठान के छूशाँ घाट अजद एटार कर्च अवेठागी क। झाल झाल